हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल में स्वागत है। और चलिए एक और नई रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए ये मैंने कुछ ले लिए, एक अदरक का टुकड़ा, लहसुन, हरी मिर्च, 3 टमाटर, 3 प्याज, और इन सबको मैं थोड़ा सा रफली चॉप करके रख लूँगी। ये मैंने प्याज देखिए मोटा मोटा सा कट कर रही। ये यहाँ पर मैंने लिया तेल कढ़ाई में और इसमें मैंने कुछ मसाले डाले हैं जो कि यूँ हैं: एक तेज़ पत्ता, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, 2-3 हरी इलायची, एक बड़ी इलायची और 3-4 लौंग। और उसके बाद मैंने इसमें डाला है अदरक का टुकड़ा, लहसुन और ये हरी मिर्च जो कि आप लोगों को पहले दिखाई थी। अब इसमें ऐड करूँगी मैं ये प्याज जो कि मैंने पहले से कट करके रख ली थी। इनको ऐड करके एक बार थोड़ा सा चला देंगे और फिर इसमें ऐड करूँगी ये टमाटर। टमाटर के सारे टमाटर भी मैंने ऐसे मोटे मोटे काट लिए थे, इसको भी ऐड करेंगे। और अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी एक बार इसको चलाकर, ताकि ये टमाटर और सारी सब्जियाँ अच्छे से गल जाए। और फिर इसको ढक देंगे। ढकने के बाद 2 से 3 मिनट के बाद मैंने इसको फिर से हटाकर ढक्कन और चलाया और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया। ये देखिए मैंने पानी ऐड कर दिया और फिर से ढक दिया है और इसको 2-3 मिनट के लिए और पकाएंगे। ये देखिए अब हमारा पेस्ट बनने के लिए तैयार है, अच्छी तरह से पक चुका है। और इसको ठंडा होने के लिए मैंने एक साइड रख दिया और ये ठंडा होने के बाद इसका हम पेस्ट बना लेंगे। इसमें से हमें तेज़ पत्ते को निकाल देना है और बाकी सारे मिश्रण को मिक्सी के जार में डालकर मैंने इसका पेस्ट बना लिया है। ये देखिए इसका पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। और यहाँ पर ले लिया एक भगोने में मैंने 2 गिलास पानी, इसमें ये 1 चम्मच शुगर ऐड की है। अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी हरी मटर। इसको हमें पानी को अच्छे से गर्म होने के बाद ही ऐड करना है और इस पर ढक्कन लगाकर मैं 5 से 10 मिनट के लिए रख दूँगी। इसको मैंने उबाला नहीं, खाली गर्म पानी में ही डालकर रखा है। ये देखिए इसका कलर थोड़ा सा चेंज भी हो गया और ये अच्छे से गल भी गए थे। अब ले लेंगे हम 2 चम्मच मलाई, ये ताज़ा मलाई है। इसमें मैंने डाली आधी चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार लाल मिर्च ऐड कर दें। लाल मिर्च ऐड करने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी 1 चम्मच धनिया पाउडर। अगर आप चाहो तो इसमें मलाई की बजाय दही का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर मलाई का इस्तेमाल किया है क्योंकि मैंने इस सब्ज़ी को मीठा बनाना है। अब ये इसमें ऐड करिया मैंने आधी चम्मच जीरा पाउडर। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए इसको चम्मच की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इस मलाई को भी अच्छे से फेंट लेंगे और एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लेंगे।
अगर हम मटर की सब्ज़ी इस प्रकार बनाते हैं तो बहुत टेस्टी बनती है। एक बार आप लोग इसको ट्राई ज़रूर करें, ये बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। इसके सामने हमारे होटल और रेस्टोरेंट की सब्ज़ी भी फेल है। यहाँ पर ले लिया मैंने एक पैन में तेल और इसमें मैंने डाल दिया जीरा। जीरा को अच्छे से चटकने के बाद इसमें ये कुछ नमक ऐड किया है ताकि जो ये मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है तो इसका जो कसीलापन है वो ख़त्म हो जाए, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देती हूँ। और ये अब हमारा जीरा अच्छे से भुन गया है और जो अब हमने ये मलाई का पेस्ट बनाया था इसमें ये ऐड कर दिया है। मलाई के पेस्ट को अच्छी तरह से पकाएंगे और इसके पकने के बाद ही जो हमने प्याज टमाटर का पेस्ट बना के रखा था उसको इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए इसमें बबल्स उठ रहे हैं और ये हमारा पक भी चुका है। और अब इसमें मैं जो पेस्ट बना के रखा था हमने टमाटर प्याज का वो ऐड करूँगी। ये देखिए इसमें ये ऐड कर दिया है और इसको भी हम अच्छी तरह से पकाएंगे इसमें मिक्स करके। और यहाँ पर मैं इस ग्रेवी में थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। ये मैंने इस जार को धोकर ही अच्छे से इसमें डाल दिया है। ये देखिए हमारी ग्रेवी बिल्कुल बनकर तैयार है। अब इस पर मैं थोड़ा सा ढक्कन लगा दूँगी क्योंकि ये पकते वक्त थोड़ा सा उछट उछट के बाहर आ रही है, इसलिए इस पर ढक्कन लगाकर इसको 3 से 4 मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए मैंने इस पर ढक्कन लगा दिया है और 3 से 4 मिनट के बाद ये देखिए हमारा ग्रेवी अच्छे से पक चुकी थी। और इसमें मैंने ये जो हमने मटर पानी में डाल कर रखी थी वो इसमें ऐड कर दी है। इसको ऐड करने के बाद फिर से हम इसको ढककर अच्छे से मिक्स करके और ढककर 3 से 4 मिनट के लिए इसमें मटर के साथ पकाएंगे। ये देखिए इसको हम एक बार फिर से ढक देंगे और 3 से 4 मिनट के बाद इसका ढक्कन हटाकर इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी कसूरी मेथी। ये देखिए इसमें मैंने ये कसूरी मेथी थोड़ी सी हाथ से मसल कर इसमें डाल दी है। इससे इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा हो जाता है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट्स करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। आज के लिए इतना ही, चलिए मिलते हैं अगली किसी नेक्स्ट वीडियो में।